हमारे साथ समाजवादी पार्टी के सीनियर नेता और पूर्व सांसद डॉक्टर ST Hasan साहब हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर ST Hasan साहब, ये बताइए कि केंद्र सरकार जो है
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three double eight nine three six seven पर कॉल करें।
वक्फ एक्ट में संशोधन करने जा रही है, जिसको लेकर के विपक्ष विरोध कर रहा है, आपका क्या मानना है? क्या वक्फ कानून का जो है एक तरह से मतलब संशोधन होना चाहिए वक्फ प्रॉपर्टीज़ की हिफाजत के लिए? क्या लगता है जो सरकार ने संशोधन लाने की कोशिश की है, बिल लाई है सरकार पार्लियामेंट में?
देखिए, इस एक्ट से हिफाजत तो नहीं होगी, बल्कि और वक्फ की संपत्तियाँ बर्बाद हो जाएंगी। सरकार इस इस पे अपने कब्जे करेगी। वक्फ जिस तरह से पहले होता था कि अगर कोई विवाद है तो वक्फ बोर्ड उसे तय करता था, अगर आदमी कोई सेटिस्फाई नहीं है तो ट्राइब्यूनल में जाता था।
जी।
ट्राइब्यूनल में सरकारी लोग होते थे और जजेस होते थे।
हम्म।
अगर उससे भी सेटिस्फाई नहीं है तो हाई कोर्ट जाता था, हाई कोर्ट से फैसला होता था। सरकार ने अब क्या किया है कि अब ऐसे तमाम चीज़ों को डीएम लास्ट अथॉरिटी कर दिया।
हम्म।
डीएम अगर आपका कहीं डिस्प्यूट है और डीएम ने ये कहा कि साहब आप दोनों का डिस्प्यूट है, ये तो सरकारी संपत्ति है, तो डीएम तो वही फैसले सुनाएगा जो सरकार चाहेगी, सबको मालूम है, वरना उसके बेचारे ट्रांसफ़र हो जाएगा।
हम्म।
तो वक्फ का इन्होंने एक मजाक सा बना दिया। वक्फ होते हैं वक्फ अलल औलाद और वक्फ अलल खैर। और वक्फ अलल औलाद इसलिए होते थे कि संपत्ति लोग अपनी सेव करना चाहते थे, औलाद जो है इसे बर्बाद ना कर दे, बेच ना दे। वक्फ की जायदादें बेची नहीं जाती हैं।
हम्म।
वक्फ अलल खैर में चैरिटी के काम होते थे, कहीं मस्जिदें बनाई हैं तो कहीं मदरसे बनाए हैं, कहीं स्कूल चल रहे हैं, कहीं और काम हो रहे हैं।
हम्म।
वक्फ की संपत्तियों से जो जो संपत्तियां हैं उनका ऑडिट होता है हर साल।
जी।
ऑडिट में जो उनका प्रॉफिट होता है उसमें सात से नौ परसेंट वक्फ बोर्ड को जाता है।
तो अभी जो संशोधन ला रही है सरकार, आपको लगता है कि सरकार जो है वक्फ संपत्तियों पर कब्जा करेगी? तो आपको क्या लगता है कि इस संशोधन से मुसलमानों को कितना नुकसान होगा, वक्फ संपत्तियों को कितना नुकसान होगा?
देखिए, बहुत वक्फ की बहुत बड़ी संपत्ति है, नौ लाख एकड़ ज़मीन वक्फ के पास है और नौ लाख कुछ हज़ार संपत्तियां हैं।
हम्म। हम्म।
वक्फ होना ये चाहिए था कि इन सब की हिफाजत हो।
हम्म।
वक्फ की संपत्तियों पे अवैध कब्जे हैं और सिर्फ लोगों ने, माफियाओं ने नहीं करे बल्कि सरकारों ने भी करे हैं।
सरकार कह रही है कि जो अवैध कब्जे लोगों ने वक्फ संपत्तियों पे कर रहे कर लिए हैं उसको बेदखल करने के लिए ये संशोधन हो रहा है कानून में।
और सरकार ने जो कब्जे कर रखी है, दिल्ली के अंदर कुछ प्रेस्टिजियस बिल्डिंग्स ऐसी हैं जो वक्फ की जगह पे बनी हुई हैं, तो सरकार उनको उनको ऐसा कोई कानून लेके आए कि वक्फ की संपत्ति फ्री हो और वक्फ का असल जो जो वक्फ करने वाला चाहता था वो काम हो, ताकि उसको भी उसका सवाब मिले।
हम्म। हम्म।
अब क्योंकि सरकार के पास अब ज़मीनें तो है नहीं, उन्हें आसान तरकीब ये नज़र आ गई कि वक्फ के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है, इस इसको लो, अपने चहीतों को बांट दो।
हम्म।
और सिर्फ वक्फ ही नहीं, मंदिर और मठों की भी ले लेंगे अभी, आप देख लेना, उनके पास भी बहुत संपत्ति है। तो ये कोई मामला हिंदू मुसलमान या उसका नहीं है, ये मामला सरकार की बदनीयती का है।
हम्म। पड़ोसी मुल्क है Bangladesh, उसमें सत्ता तख्ता पलट हो गया है, शेख हसीना जो है इंडिया आ गई हैं, वहाँ पे जिस तरह से दंगे हो रहे हैं, अराजकता फैली हुई है और जो वहाँ के अल्पसंख्यक हैं हिंदू, उनको मारा जा रहा है, आगजनी हो रही है, इस पर आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए?
देखिए, बड़े अफसोसनाक हालात Bangladesh के हैं। वहाँ के अल्पसंख्यक बहुत परेशान हैं, बहुत जुल्म हो रहा है उनके ऊपर, और हद तो ये हो गई कि छोटे बच्चों को भी छीन के लेके भाग के जा रहे हैं। वो इस वक्त बहुत दुविधा में हैं, बहुत परेशान हैं। हम सबका फ़र्ज़ ये बनता है कि हम उनके आंसू पोंछें। हम अपनी सरकार से आपके माध्यम से डिमांड करते हैं कि यूएन में मसला इमरजेंसी के हिसाब से उठाएं और यूएन को इस बात के लिए बाध्य करें कि वहाँ पे पीस कीपिंग फोर्सेस जाएं और उन गरीब हिंदुओं को, परेशान हिंदुओं को बचाएं वहाँ से। और अगर यूएन इसमें सक्षम नहीं है तो हमारा ये इतिहास पहले भी रहा है कि जब Bangladesh ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था उन्नीस सौ इकहत्तर में और इन लोगों के ऊपर बहुत जुल्म हुआ था, तो उस वक्त की प्राइम मिनिस्टर मिसेस इंदिरागांधी ने मुक्ति वाहिनी, जो Bangladesh की एक वाहिनी बनी थी आज़ादी के लिए, उसको सपोर्ट करने के लिए इंडियन आर्मी को उतारा था और पीस कीपिंग फोर्स भेजी थी।
हम्म।
हमें भी वही काम अब करना चाहिए, हमें हिम्मत जुटानी चाहिए। हमारी सरकार खामोश क्यों है अभी तक?
ये बताइए, मतलब आप कह रहे हैं कि हमें सेना भेज देनी चाहिए उनकी हिफाजत के लिए Bangladesh में। आ, भारत में सीएए कानून है, वहाँ पर धर्म के आधार पर अगर उनके साथ उत्पीड़न हो रहा है तो क्या भारत सरकार को सेफ पैसेज देना चाहिए अपने भारत में उन हिंदुओं को शरण देनी चाहिए जो Bangladesh में धर्म की वजह से प्रताड़ित किए जा रहे हैं?
यकीनी तौर पे हम लोग वसुधैव कुटुंबकम के अलमबरदार हैं, उस रास्ते पे हम चलते हैं। इंसानियत के लिए हमने बहुत बड़े बड़े काम करे हैं। अब सीएए बन गया, उसका मकसद ही ये था Bangladesh के जो जितने हिंदू भाई प्रताड़ित हो रहे हैं उनको सेफ पैसेज मिले और उन्हें ऐसे लोगों को जिन जो बिल्कुल असहाय हैं, मजबूर, लाचार हैं, उन्हें हिंदुस्तान में आने की इजाज़त मिले और उनकी पूरी रक्षा की जाए।
हिजाब विवाद को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा फैसला दिया है, जो मुंबई में एक कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में बुर्का पहनकर आने वाली छात्राओं पर रोक लगा दी गई थी, उसे सुप्रीम कोर्ट ने गलत ठहराया है और ये कहा है कि कोई भी लड़की क्या पहनेगी, उसके धार्मिक ड्रेस क्या है, उस पर कोई रोक नहीं लगा सकता। तो हिजाब पे से बैंड सुप्रीम कोर्ट ने हटा लिया है और ये भी है, कहा है कि आज़ादी के इतने सालों के बाद इस तरह की चीज़ें हो रही हैं कि कौन क्या पहने क्या ना पहने, इस पे प्राइवेट कॉलेज और जो कानून बना रहे हैं वो गलत है, उस उस रोक को हटा दिया है। क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुत बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट ने आज सुनाया है। हम शुक्रगुजार हैं सुप्रीम कोर्ट के और हम इस फैसले का खैर मकदम करते हैं, स्वागत करते हैं। ये देश अनेकताओं में एकता का देश है, प्यार मोहब्बत का देश है। सब अपने अपने मज़हब के हिसाब से अपने अपने काम करते हैं। तो आपने पिछली बार देखा था कर्नाटक में क्या हुआ था, और उस वक्त भी हमने ये कहा था कि मजहबी आज़ादी के के अंदर कोई हिंड्रेंस पैदा नहीं करी जाए। अगर कोई हिजाब पहन रहा है तो न ज़बरदस्ती किसी का हिजाब उतारा जाए और न ज़बरदस्ती किसी का हिजाब पहनाया जाए। जो बच्ची अब जिस तरह से रहना चाहती है वैसे रहे।
क्या लगता है आपको देश में जिस तरह से हिजाब को लेकर के विवाद होते थे, कॉलेजों में अक्सर रोक दिया जाता था, तो क्या आप सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद आपको लगता है कि अब इस तरह की चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी, इस तरह की रोक टोक नहीं होगी?
देखिए, यकीनी तौर पर इसके दो फ़ायदे हैं। जैसा अभी आपने कहा कि हिजाब की वजह से अननेसेसरी टेंशन नहीं होगा, जो जिस तरह से जा रहे हैं उसे जाने दिया जाएगा। दूसरा, हिंदुस्तान की माइनॉरिटीज़ पिछले दस साल से बहुत परेशान हैं। कल को ये भी हो सकता था कि सरदार भाइयों से कहते कि आप अपनी पगड़ी उतार दो, कृपान मत लेके जाओ। ये भी हो सकता था कि कोई हिंदू भाई अगर भगवा कपड़े पहन के जा रहा तो उसे भी बैन लगा देते, कोई मुसलमान दाढ़ी रख के जा रहा तो उस पर भी बैन लगा देते। अरे ये तो सबके रहने सहने की आज़ादी है, हर जगह है, और सबको मालूम है किसका मज़हब क्या है।
तो सुप्रीम कोर्ट के आज के इस फैसले का आप स्वागत करते हैं, खुशी है आपको?
यकीनी तौर पे खुशी भी है और आगे आने वाले वक्तों के लिए ये एहसास भी है कि अब इन टॉपिक्स के ऊपर लोग सियासत नहीं करेंगे और दिलों को नहीं बांटेंगे।
देखिए, समाजवादी पार्टी के नेता का साफ तौर पर कहना है कि वक्फ के जो कानून में अमेंडमेंट करने जा रही है सरकार, वो सीधी सीधी सरकार की नज़र जो है वक्फ संपत्तियों पर है। सरकार वक्फ की संपत्तियों को हड़पना चाहती है। वहीं Bangladesh के मामले में उन्होंने कहा कि भारत सरकार को चाहिए कि वहाँ के हिंदुओं की सुरक्षा के लिए सेना को भेजे या फिर वहाँ जो धर्म के आधार पर अल्पसंख्यक प्रताड़ित किए जा रहे हैं उनको अपने देश में आने के लिए सेफ पैसेज मिलना चाहिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।